नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और आप मेरे वीडियोस को काफ़ी पसंद कर रहे होंगे। देखिए, मैं यहाँ आपको लोन से संबंधित वीडियोस बना के देता हूँ। कौन सी ऐप से आपको लोन लेना है, क्या समस्या है, समस्या का क्या समाधान है, क्या क्या हो सकता है इस चीज़ में, लोन से संबंधित जितनी डिटेल्स होती है मैं आपको पूरी देने की कोशिश करता हूँ। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को ही प्रेस कर दें। कुछ भाई ऐसे हैं जो हमारे चैनल को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, लेकिन आपसे अनुरोध है कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको लोन से संबंधित और लीगल कोई भी आपका प्रॉब्लम है उससे आपको मैं यहाँ आपको देता हूँ फुल डिटेल। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मैं लोन पे ही बात करता हूँ, मैं किसी क्रिमिनल, सिविल, बैंकिंग, लोन और साइबर क्राइम इन सब पे मैं यहाँ पे सॉल्यूशन देता हूँ, लेकिन वो मैं अलग साइड में काम करता हूँ। यूट्यूब पे केवल मैं इस समय ज़्यादातर लोन पे बात कर रहा हूँ। अगर आपकी कोई क्रिमिनल से संबंधित कोई समस्या है, कोई आपका केस चल रहा है क्रिमिनल से संबंधित या पुलिस तंग कर रही है, ए टू जेड आप कोई भी मुझसे आप संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं यहाँ आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप loan APP से लोन लेते हैं तो आपका जो लोन है वो wave off क्यों नहीं होता जल्दी, write off क्यों नहीं होता है, या settlement वाला जो ऑफर क्यों नहीं आता है। मतलब कहने का मतलब है, मेरे पास कुछ कमेंट ऐसे आए, कुछ मैसेज ऐसे आए, लोगों ने पूछा सर जो बैंक से एनबीएफसी से लोन लेते हैं हम लोग, मतलब फिजिकली जाके लेते हैं, फॉर्म भरते हैं, सब काम करते हैं, उसमें हमने देखा है write off भी होता है, settlement का भी ऑफर आता है, ठीक है, और उसमें हमारा जो है काफ़ी चीज़ें हमारे साथ होती हैं, ठीक है। हमने लोगों का देखा है कि write off हो गया, settlement वाला जो हो गया है, ठीक है, wave off हो गया है, छूट दे दी है, ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं। loan APP में ऐसा क्यों नहीं होता है? तो देखिए, इस बारे में आपको कोई जानकारी दूंगा, लेकिन उससे पहले आप अगर आप उससे पहले अगर आप घर बैठे कुछ पैसा अर्न करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, GROWW ऐप को डाऊनलोड करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाकर उसको डाऊनलोड कीजिए। आधार कार्ड, पैन कार्ड और अपनी बैंक की फुल डिटेल वहां लगाइए, फुल केवाईसी कीजिए। 24 घंटे में आपका, बल्कि उससे अंदर ही आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद आपको मिल जाएंगे 100 रुपये, जो कि आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। मुझे भी मिल जाते हैं 100 रुपये, क्योंकि आपने मेरे लिंक से पूरा डाऊनलोड करके पूरी प्रोसेस को कंप्लीट किया है, अकाउंट को खोला है। तो मैं भी और आप भी दोनों को सौ सौ मिल जाएंगे, दोनों लोग हम अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं, आप भी और मैं भी। तो यहाँ पे कमाई क्या है, आप क्या करेंगे, अपने लिंक को शेयर करके जितना ज़्यादा हो सकेंगे लिंक शेयर कीजिए और जिस तरह से आपने अकाउंट खोला है अकाउंट खुलवाइए, ठीक है। 100 में से अगर आपने 20 लोगों को खुलवा लिया तो उनको तो रुपए मिलेंगे मिलेंगे जिन 20 लोगों ने खोला है। आपको भी 20 के हिसाब से, यानी 20 गुणा 100 कर लीजिए, पर रेफर 100 रुपये मिलते हैं, तो 20 गुणा 100 यानी 2000 रुपये आपके अकाउंट में आ जाएंगे। आपके उसमें GROWW ऐप में दिखाएगा, तुरंत आप विड्रॉ कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात है कि आप 100 रुपये मिनिमम विड्रॉ कर सकते हैं। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको जो है मिनिमम 2000 5000 हो और टारगेट हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और सब ऐप से बहुत बेहतरीन है, आप इस पर एक बार ट्राई जरूर करें। मैं इसलिए बताता हूँ भाई, आप भी कुछ पैसा कमाएं, मैं भी कमा रहा हूँ और भी लोग कमा रहे हैं, तो आप भी कुछ पैसा कमाएं। ये आपको हर कोई नहीं बताएगा यूट्यूब पे, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। चलिए ठीक है, अब बात कर लेते हैं उस चीज़ की जो मेन टॉपिक है। देखिए, आपने देखा होगा कि आपने LOAN APP से लोन लिया है, आपके साथ क्या हुआ है, LOAN APP से लोन लिया, आपकी जो है डिफॉल्ट हो गई किस्त, आप ये जो है किस्त नहीं दे पाए, आपके पास कॉल आना शुरू, आपको जो है आपके रिश्तेदारों पे कॉल करी जाती है, आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट को हैक करके कॉल की जाती है। मैं उनकी बता रहा हूँ जो फ्रॉड LOAN ऐप्स है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। कुछ ऐप्स ऐसी भी हैं जो रजिस्टर्ड हैं फिर भी ये काम करती है, ध्यान से सुन लीजिएगा। आपकी रिश्तेदारी पे कॉल करते हैं, मतलब आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट पे कॉल करके परेशान करते हैं, आपको मैसेज करेंगे बार बार, हम 422 406 में कॉल कहते हैं केस कर देंगे, या कोर्ट से बोल रहा हूँ या पुलिस वाला बोल रहा हूँ, ऐसे कॉल करके धमकी देते हैं, आपको साइकोलॉजी पूरा परेशान कर देंगे। ठीक है, अब देखिए बैंक को और इनमें क्या अंतर है। जो ऑनलाइन डिजिटल फॉर्म है जहाँ से आप लोन लेते हैं उसमें और जो फिजिकली बैंक में जाके हम लोग लोन अप्लाई करते हैं उसमें क्या अंतर है। भाई हम बैंक में बैंक से लोन लेते हैं, चाहे हम अनसिक्योर लें या सिक्योर लें, अगर हम कोई भी loan default कर देते हैं, emi नहीं दे रहे हैं, सिक्योर में क्या होगा, आपकी चीज़ को बेच के पैसा हजम कर लेंगे, मतलब पैसा अपना वसूल कर लेंगे। भाई आपको मौका देंगे। बैंक वाले क्या करेंगे, बैंक वाले भी साम दाम दंड भेद आजमाएंगे, आपको नोटिस भेजेंगे, रिकवरी एजेंट भेजेंगे, आपको कॉल करके धमकी देंगे, 420 406 सारे काम वो भी करते हैं। लेकिन क्या होता है, जब वो हार जाते हैं उसके बाद आपकी चीज़ को बेच के सिक्योर लोन में उसको पैसा वसूल लेते हैं। उसमें ये चीज़ें बहुत रिस्क कम लेते हैं। सिक्योर लोन में आपको कम परेशान करेंगे, मतलब देखने में ये आया है कि उसमें कम करते करते हैं लेकिन उसमें कम करते हैं। लेकिन अनसिक्योर लोन में क्या होता है, उसमें कोई गारंटी नहीं होती, कोई चीज़ गिरवी नहीं होती है। अनसिक्योर लोन होता है, आपको लोन दे दिया, आप नहीं पे कर रहे हैं तो आपके घर गुंडे भी जाएंगे, आपने जो नंबर दिए हैं, जो नंबर दिए हैं केवल उन्हीं पे कॉल करेंगे, क्योंकि फिजिकली है तो आप ऑफलाइन गए हैं, बैंक के पास गए हैं तो कॉन्टैक्ट तो है कर नहीं ली उन्होंने, जो आपने अपने रिश्तेदारों का या एक आध के फ्रेंड का नंबर दिया होगा, घर में परिवार में किसी का दिया होगा, उस पर कॉल करेंगे, आपके घर पे जाएंगे, मैं वकील बोल रहा हूँ, मैं कोर्ट से बोल रहा हूँ, ये केस हो गया, वो केस हो गया, ये धारा लग जाएगी, वो धारा लग जाएगी, आपको साइकोलॉजी हर तरह से परेशान करेंगे। तो क्या होता है, इतनी टेंशन या दहशत जो है आपके माहौल, आसपास के माहौल में फैला देंगे कि आपको लोन पे करना पड़ जाएगा अनसिक्योर लोन में। ज़्यादातर अनसिक्योर में ये होता है कि वो नहीं होता है, वो आपको परेशान करते रहेंगे, कुछ नहीं होगा, write off कर देंगे या settlement का ऑफर देंगे, वो इसीलिए देंगे क्योंकि वो फिजिकली होता है, उन्हें मालूम है कि इसमें हम उन्हें कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, क्योंकि उसमें हम वो लोग कुछ नहीं बिगाड़ पाते। अगर उन्होंने आपको परेशान किया, 5 लाख का लोन आपने अनसिक्योर का लिया है, मान लीजिए 5 लाख का लोन लिया, पर्सनल लोन लिया और आप EMI पे नहीं कर पा रहे हैं, तो उसमें क्या होगा, वो साम दाम दंड भी आजमाएंगे, आपके घर गुंडे भेजेंगे, रिकवरी एजेंट भेजेंगे, कॉल करके परेशान करेंगे, कोर्ट की धमकी देंगे, पुलिस की धमकी देंगे, सब कुछ बन जाएंगे, सब काम कर लेंगे। उसके बाद भी आप नहीं झुकते हैं, आप बर्दाश्त कर लेते हैं, नहीं झुकते हैं, तो लगता है कि यार अब हमारा पैसा नहीं मिलने वाला, तब वो आपका write off कर देंगे। write off में क्या होगा कि आपकी फाइनेंशियली डेथ हो जाएगी, आप कहीं से लोन नहीं ले पाएंगे, आपका सिबिल स्कोर डाउन हो जाएगा, धड़ाम से नीचे गिर जाएगा। wave off में क्या होगा, wave off में होता है कुछ डिस्काउंट मिल जाता है, यार पैसा ही नहीं है तो डिस्काउंट करेंगे क्या, settlement का ऑफर देंगे, जब पैसा ही नहीं है तो settlement का करेंगे क्या? तो यहाँ पे ये चीज़ें इनको दे दी जाती हैं, उन्हें बस कैसे भी अपना पैसा निकालना होता है, या फिर बिल्कुल आप पैसा नहीं दे पाएंगे, write off करके किसी थर्ड पार्टी को आपका लोन बेच देंगे। 5 लाख का लोन है, पचास हज़ार साठ हज़ार थर्ड पार्टी को बेच दिया, एक तरह से वो थर्ड पार्टी को बेच के अपना पैसा जो मिला थोड़ा बहुत पचास साठ हज़ार बेच के निकाल लिया। अब उसकी जिम्मेदारी है वो क्या करता है, थर्ड पार्टी आपको डंडा करेगा, ऊपर से नीचे तक का आपको पूरा करेगा कि पचास हज़ार जो मैंने बेचा है, पचास हज़ार में जो हमने ली है, मतलब जो हमने खरीदी है वो तो वसूल करना है, उससे जितना हम वसूल कर सकें, लाख दो लाख तीन लाख जितना कर सकें, वो उनकी हेडेक होती है। ठीक है, बैंक ने तो अपना काम खत्म कर दिया, अपना हेडेक खत्म कर दिया, आपको डाल दिया, मतलब फाइनेंशियल डेथ कर दिया आपकी, आप लोन कहीं नहीं ले पाओगे और जो लोन है भी है वो ऐसे पे करोगे, वो ये चीज़ होती है। अब ऑनलाइन में क्या होता है, देखिए ऑनलाइन में आप अपनी आधार कार्ड पैन कार्ड सब देते हैं, वो होता है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। वहाँ पे आप सारा काम इंटरनेट के माध्यम से, ऑनलाइन के माध्यम से कर रहे हैं, वहाँ कोई आपसे फिजिकली नहीं आ रहा है, सब काम आपको ऑनलाइन देना है, अपने डॉक्यूमेंट हर चीज़ अपनी ऑनलाइन देनी है। जब आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, ऐप को डाउनलोड करते ही सारी कॉन्टैक्ट लिस्ट आपकी उनके पास चली जाती है और ऐसा डाटा आपका उनके पास जाता है, कॉन्टैक्ट लिस्ट, पूरी गैलरी, फोटो, लोकेशन, हर चीज़ जाती है। अगर आप झूठा एड्रेस भी डालेंगे ना तो भी वो पता कर लेंगे कि आपने जिस टाइम लोन लिया था आप कहाँ पे खड़े थे। आप ये समझ लीजिए, ये लोन जो एप्लीकेशन होती है इतनी जो है, इतनी इसमें सिक्योरिटीज होती है कि आप लोग कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जो फर्जी है उनकी छोड़िए, मैं जो बता रहा हूँ बड़ी बड़ी लोन ऐप्स है उनकी बात कर रहा हूँ कि जो बात मेरे को अभी तक पता चली है मैं वो बता रहा हूँ। तो कॉन्टैक्ट लिस्ट जब हायर हो जाती है यार, तो क्या होता है, बैंक में तो कुछ ही लोगों के नंबर जाते हैं जो हम देते हैं अपने रेफरेंस के तौर पर जो देते हैं, वही नंबर पर वो लोग कॉल करते हैं। ये लोग क्या करते हैं, हज़ार दो हज़ार जितने नंबर पड़े हैं, चार सौ पाँच सौ, यार आज के टाइम में सौ दो सौ से कम तो किसी को होते नहीं है, इससे ज़्यादा ही होते हैं। तो क्या करते हैं, आपको ये बहुत परेशान करेंगे, पूरी कॉन्टैक्ट पे कॉल करेंगे और आप पागल हो जाएंगे यार कि जितने आपके रिश्तेदार फ्रेंड जितना सर्किल है यार सब में बेइज्जती कर देंगे आपकी यार, हज़ार दो हज़ार रुपये के लिए यार ये तो आपका मूड खराब होता है। ठीक है, उन्हें पता है कि हमें wave off क्या दें, settlement के लिए क्या दें, वो इसलिए नहीं देते हैं। उन्हें मालूम है कि हम इतनी दबा के इनकी बेइज्जती करेंगे, इन्हें कोर्ट की धमकी देंगे, इन्हें जो है नोटिस की धमकी देंगे कि ये इंसान मजबूर हो जाएगा लोन पे करने के लिए। ठीक है, अगर बैंक वालों को ये हथियार मिल जाए ना आपको कॉन्टैक्ट चुराने का, तो वो भी जो है पूरा पैसा अपना निकलवा लें, क्योंकि उनकी तो रकम बहुत बड़ी होती है, करोड़ों में होती है, लाखों में होती है, तो उनको तो बहुत दिक्कत है, उनको तो चीज़ की ज़रूरत है, लेकिन क्या करें, वो नहीं कर सकते। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में ये चीज़ें इसका उपयोग करते हैं लोग, आपकी पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट को चुरा लेते हैं, आपकी जो कैमरा है और जो आपकी लोकेशन है, आपकी गैलरी है, फोटोज़ है, ये जो मैसेज है, पूरी लोकेशन, पूरा सब कुछ उनके पास चला जाता है। आपको नहीं पता होता, मैं आपको बता रहा हूँ, मेरी एक एजेंट से बात हुई है तभी सारी बातें खुल के आई हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि इस उम्मीद तो भूल जाइए, जो अच्छी यानी जो नंबर एक में जो रजिस्टर्ड लोन ऐप्स हैं, जो आरबीआई लाइसेंस प्राप्त है, जो ट्रांसपेरेंसी रखती हैं, वहां पे आपको क्या है, वहां पे आपको ये चीज़ें नहीं होती हैं कि आपको परेशान किया जाए। वहां पे आपको जो है settlement का भी अगर आपकी स्थिति खराब है, आप पे नहीं कर पा रहे हैं, तो आपके लोन लिया है तो आपको settlement का भी ऑफर देते हैं, लोन को wave off भी कर देते हैं, कुछ छूट भी दे देते हैं, या जो है write off भी कर देते हैं अगर आप पे नहीं कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन कुछ लोन ऐप्स ऐसी हैं, उनको पता है कि हम write off करेंगे तो हमारा पैसा नहीं मिलना है और हमें तो पैसा निकालना है कैसे भी करके। तो ये चीज़ें वो आजमाते हैं कि उनके पास कॉन्टैक्ट लिस्ट सबसे बड़ी जो होती है कॉन्टैक्ट लिस्ट उनके पास होती है, उनके फोटोज़ आपके भी उनके पास चले जाते हैं। तो आप कुछ भी कर लो, या तो आप उनका पैसा दोगे या अपने आप को ख़त्म कर लोगे, दो ही ऑप्शन है आपके पास। लेकिन जो बैंक का ऑप्शन रहता है ना, बैंक में जब आके लोन लेते हैं फिजिकली, उसमें ये चीज़ें नहीं होती हैं, उसमें वो परेशान करते हैं। लेकिन इससे ज़्यादा, इससे ऑनलाइन वाला तरीका है उससे आप कम ही परेशान रहेंगे। तो ऑनलाइन माध्यम से कभी लोन ना लें, जब लें जब आपको बहुत ज़रूरत है। हम लोग रिव्यू करते हैं, मानते हैं हम लोग रिव्यू करते हैं हर loan APP का, जब ही करते हैं जब आपको ज़रूरत हो तभी लें। हम ये भी कहते हैं, हमारा काम है हर चीज़ को बताना, अच्छा बुरा दोनों चीज़ें बताना। तो अच्छी चीज़ को सुने और बुरी चीज़ को भी सुने ताकि आपको समझ में आ सके। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा क्लियर करने का मतलब ये था, अगर आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से लोन ले रहे हैं तो इस चीज़ को भूल जाइएगा। अगर मैं पे नहीं कर पा रहा हूँ तो मैं settlement की बात कर लूँ या wave off की बात कर लूँ या write off की बात कर लूँ, मेरा write off कर दो, कुछ नहीं होगा। उन्हें पता है कि हज़ार दो हज़ार का लोन है, क्या write off करें यार हम, क्या settlement करें, कुछ नहीं होता है। दो हज़ार, चार हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार, बीस हज़ार, ये तो होता है, ये छोटे लोन में आ जाते हैं। पचास हज़ार तक का जो लोन है ना वो छोटे माना जाता है, बल्कि एक लाख तक के लोन को छोटा माना जाता है कि छोटा लोन है। इसमें क्या करें, इसमें कोई आपको settlement, waive off, write off कुछ नहीं मिलेगा। बहुत ही जैसे आपकी क्रेडिट भी हो गई, ट्रू बैलेंस हो गया, ब्रांच हो गया, मैंने इनमें देखा है कि ये लोग आपको दे देते हैं ये चीज़ें, settlement का भी ऑफर दे देते हैं। मैंने सबसे ज़्यादा क्रेडिट भी में देखा है, वैसे और मैं कम देखा, लेकिन इस सबसे ज़्यादा इसमें देखा है। अगर आप लोन लें तो उससे लीजिए, आपको बेनिफिट है इसमें। अगर मान लीजिए भविष्य में आप लोन पे नहीं कर पाते हैं तो आपको जो है मोरेटोरियम भी दे देते हैं, या आपको जो है write off भी कर देंगे लोन माफ़, लेकिन आगे आप कभी लोन नहीं ले पाएंगे, जिसका ध्यान रखें। और आपको wave off भी कर देते हैं, कुछ छूट दे देंगे, या settlement भी कर लेते हैं, ऐसा भी कर लेते हैं। लेकिन बस यही चीज़ है कि आप घर बैठे पैसा अगर लोगे कहीं से, कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो ये थोड़ी बहुत तो परेशानी उठानी पड़ेगी। इसलिए पैसा ले, किसी से लोन लें, समय से पे कर दें, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। बस मुझे आपसे यही यहाँ पे अपनी बात को रखना था, बताना था, क्योंकि मुझे कुछ चीज़ें मालूम पड़ी थी। अगर आप लोन ले रहे हैं ऑनलाइन तो संभल के लीजिए, क्योंकि आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट उनके पास चली जाती है। अभी फ्रॉड जो loan APP थी उन्होंने बहुत परेशान किया था, और सबके पास जाती, कोई भी loan APP है सबके पास आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट जाती है। मैं बता रहा हूँ, उनका बहुत बड़े बड़े सिस्टम होते हैं, बहुत बड़े बड़ी इनकी जो सर्वर होते हैं, सारा डाटा आपका वहाँ स्टोर हो जाता है। और उनके एक सर्वर नहीं, चार चार पाँच पाँच सर्वर होते हैं बड़े बड़े, वहाँ पे आपका सारा डाटा स्टोर हो जाता है। तो इसलिए बोलता हूँ कि ऐसा कोई काम मत करिए जिससे कि आपको दिक्कत हो। लोन ले रहे हैं पे कर दीजिए, खासकर ऑनलाइन ऐप्स का तो उसको तो कर ही दीजिए। अगर बैंक से संबंधित कोई लोन आपने लिया है फिजिकली तो उसमें आप क्या करें, उसमें आप जो है उनका भी पे कर दें। अगर पे नहीं हो पा रहा है तो उनसे आप write off की मांग कर लीजिए कि मेरा write off कर दो, मुझे आगे लोन नहीं चाहिए, write off कर दो। settlement की बात कर लो सबसे पहले तो settlement की बात करो, अगर पैसा है तो, नहीं है write off हो रहा है होने दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, आगे आप लोन नहीं ले पाओगे, चीज़ का ध्यान रखना। हम अपने पिछली कई वीडियो में बोल चुके हैं। और बहुत से भाई मेरे जो चैनल को देख के अच्छी एडवाइस ले रहे हैं और बहुत सीख चुके हैं और विनय का चैनल देख के वो इतना एडवाइस अपने अधिकार जान चुके हैं कि आज के टाइम में उन्हें कोई दिक्कत नहीं हो रही है। तो दोस्तों उम्मीद है आप समझ गए होंगे जो मैंने कहा है। अब मैं चलता हूं, लेकिन जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पे लोन ले रहे हैं, कोई प्रॉब्लम हो रही है, मैं आपकी पूरे साथ, आपकी पूरी तैयारी के साथ खड़ा हूँ। अब मैं स्पेशली केसेस भी ले रहा हूँ, जिन लोगों के 10 लाख से ऊपर के लोन हैं उनके मैं मैटर को देखता हूँ, फिर केस ले रहा हूँ, खुद ही हैंडल कर रहा हूँ और एक भी पैसा नहीं ले रहा हूँ। मैं उतना ही पैसा ले रहा हूँ जो कि कोर्ट की फीस होती है, मैं वही ले रहा हूँ। मैं अपना एक भी पैसा नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि मैं यहाँ आपको जानकारी देने आया हूँ, आपकी मदद करने आया हूँ, पैसा लेने का मेरा कोई माध्यम नहीं है। अभी फ़िलहाल में मैं ये फ्री में कर रहा हूँ, होता है कि आगे मैं पेड कर दूँ, क्योंकि अभी मेरे पास काम कम है तो मैं कर रहा हूँ। अगर ज़्यादा होगा तो भाई मुझे पेड करना पड़ेगा। इसलिए अगर आपका कोई अभी समस्या हो तो मुझे लीगली आगे कोई प्रॉब्लम है तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे आके मुझे कॉल करें, मैसेज करें, कोई भी चीज़ है दोनों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए है, चलता हूँ, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस, लाइक, शेयर सब कुछ करें। अगर किसी को समस्या है तो जरूर पूछें। तो ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।